अस्सलाम वालेकुम। तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को उर्दू के बुक से 7 चैप्टर यानी कि 26 से लेकर 32 चैप्टर के पूरे ऑब्जेक्टिव का निचोड़ निकाली हूँ, जो कि आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को उन सभी मोस्ट VVI Objective Question को कराने जा रही हूँ। हर एक एक क्वेश्चन को आप लोग ध्यान से देखते चलिएगा, समझते चलिएगा और याद करते चलिएगा। चलिए तो ध्यान दीजिए यहाँ पर देखिए, सबसे पहला सवाल है कि मसफ़ी का पूरा नाम क्या था। तो मसफ़ी का पूरा नाम यानी कि उनका फुल नेम था Ghulam Hamdani Masafi. Option number A is your right answer. Ghulam Hamdani जो है वो मसफ़ी का फुल नेम था, पूरा नाम था। अब देखिए दूसरा सवाल है कि मसफ़ी की पैदाइश कहाँ हुई। तो मसफ़ी की पैदाइश यानी कि उनका जन्म हुआ था अमरोहिया में। ऑप्शन नंबर ए हो गया आप लोगों का सही जवाब। आगे बढ़िए तीसरे सवाल की तरफ। देखिए तीसरा सवाल है कि मसफ़ी की ज़ेर निसाब मसनवी का नाम बताइए। यहाँ पर मस-, मसफ़ी की मसनवी का नाम बताना है जो कि आप लोग के बुक में है, तो वो है ऑप्शन नंबर सी आगाज़ दास्तान। आगाज़ दास्तान नाम का ये जो मसनवी है वो मसफ़ी द्वारा लिखा गया है। ठीक है, 4 नंबर सवाल देखिए, उर्दू की पहली मसनवी कौन है। तो उर्दू की जो पहली मसनवी है वो है कदम राव पदम राव। ठीक है, कदम राव पदम राव यूनिक नेम है, आप लोगों को जल्दी याद हो जाएगा, इवन आप लोगों को याद भी हो गया अभी। उर्दू की पहली मसनवी कदम राव पदम राव। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए। 5 नंबर सवाल है कि मुबारक अज़ीम आबादी की पैदाइश कब हुई। तो मुबारक अज़ीम आबादी की पैदाइश हुई थी 1869 ईस्वी में। Option number A is your right answer. 1869 को जो है मुबारक अज़ीम आबादी का जन्म हुआ था। आगे देखिए अगला सवाल, सवाल नंबर 6 है कि मुबारक अज़ीम आबादी की पैदाइश कहाँ हुई। तो मुबारक अज़ीम आबादी की पैदाइश हुई थी ताजपुर में। ऑप्शन नंबर बी हो गया आप लोगों का सही जवाब। आगे बढ़िए अगला सवाल कि मुबारक अज़ीम आबादी की पैदाइश दरभंगा के किस ज़िले में हुई। तो मुबारक अज़ीम आबादी की पैदाइश दरभंगा के किस डिस्ट्रिक्ट यानी कि किस ज़िला में हुई थी। देखिए ऑप्शन दिया है, आप लोग खुद से भी लगाने की कोशिश कीजिए। ऑप्शन नंबर ए में है समस्तीपुर, बी में है सीतामढ़ी, रायबरेली, अजीमाबाद। क्या होगा इसका राइट आंसर? इसका राइट आंसर हो जाएगा आप लोगों का समस्तीपुर। ठीक है, आगे बढ़िए। अगला सवाल है कि मुबारक अज़ीम आबादी के वालिद का नाम क्या था, यानी कि मुबारक अज़ीम आबादी के पिताजी का क्या नाम था, फादर नेम बताना है। तो देखिए ऑप्शन में दिया है, अ, फ़िदा हुसैन, अहमद हुसैन वामक, फ़िदा हुसैन वामक, मजहर हुसैन। क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? इसका राइट आंसर होगा फ़िदा हुसैन वामक। अब देखिए कई स्टूडेंट ऐसे होते हैं जो जल्दी जल्दी देखते हैं और देखते हैं कि ऑप्शन नंबर ए में फ़िदा हुसैन है, लो इसी को मार देते हैं, जबकि यहाँ पर आप लोगों को ध्यान से देखना है कि लास्ट में वामक लगा रहना चाहिए। ठीक है, तो जो है ना यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए जो है आप लोगों का गलत आंसर हो जाएगा, फ़िदा हुसैन नहीं होगा, फ़िदा हुसैन वामक होना चाहिए। ऑप्शन नंबर सी आप लोगों का राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए जो है वो wrong, this is your wrong answer. Next question आगे बढ़िए।
देखिए, अगला सवाल है कि फ़ारसी शायरी में मुबारक अज़ीम आबादी के उस्ताद कौन थे? तो फ़ारसी शायरी में मुबारक अज़ीम आबादी के टीचर थे अब्दुल हमीद परेशान। ये फ़ारसी के टीचर थे जो कि मुबारक अज़ीम आबाद आबादी को फ़ारसी पढ़ाते थे। अब देखिए अगला सवाल है कि उर्दू में मुबारक के उस्ताद कौन थे, यानी कि उर्दू के टीचर कौन थे जो कि मुबारक अज़ीम आबादी को पढ़ाया करते थे? तो वो है दाग दहलवी। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा आप लोग का राइट आंसर। फ़ारसी के टीचर अब्दुल हमीद परेशान और उर्दू के जो टीचर है वो है दाग दहलवी, याद रखना है। चलिए आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर इलेवन है कि मुबारक के शेरी मजमुआ का नाम क्या है? तो मुबारक अज़ीम आबादी के शेर व शायरी का किताब, शेरी मजमुआ को बोलते हैं शेर व शायरी का किताब। तो मुबारक अज़ीम आबादी के शेर व शायरी का किताब का नाम है जलवा दाग। ऑप्शन नंबर सी आप लोगों का हो गया सही जवाब। जलवा दाग जो है ये शेर व शायरी का किताब है जो कि मुबारक अज़ीम आबादी द्वारा लिखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है कि हुकूमत हिंद ने अदबी कारगुजारियों का एतराफ़ करते हुए कितना वजीफ़ा वजीफ़ा मुकर्रर किया? तो वो था सौ रुपया। ठीक है, सौ रुपया मात्र। ठीक है, तो ये हो जाएगा आप लोगों का सही जवाब। आगे बढ़िए क्वेश्चन नंबर थर्टीन कि मुबारक अज़ीम आबादी कहाँ तक तालीम हासिल किए? तो मुबारक अज़ीम आबादी जो है ना वो सिर्फ मैट्रिक तक तालीम हासिल किए थे। मैट्रिक तक ही मुबारक अज़ीम आबादी जो है वो पढ़ाई किए थे, तालीम हासिल किए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन कि अहमद फ़राज़ की पैदाइश कब हुई? तो अहमद फ़राज़ की जो पैदाइश हुई थी वो हुई थी उन्नीस सौ तैंतीस ईस्वी में। तो ये हो गया आप लोगों का आंसर। आगे बढ़िए, अहमद फ़राज़ की पैदाइश कहाँ हुई? तो अहमद फ़राज़ की जो पैदाइश यानी कि उनका जन्म हुई थी वो हुई थी पेशावर नाम के जगह पर। ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है, ये बहुत ज़्यादा वी वी आई है, अभी के अभी माइंड में फिट कर लीजिए। आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है कि अपनी मौत से चंद माह पहले अहमद फ़राज़ बिहार के किस शहर में आए थे? तो अपनी मौत से कुछ महीने पहले जो है अहमद फ़राज़ बिहार के दरभंगा ज़िला में आए थे। तो इसको आप लोगों को याद रखना है, ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर सेवेंटीन है कि जिस गज़ल में रदीफ़ ना हो उस गज़ल को क्या कहते हैं? तो उस गज़ल को कहते हैं गैर मुरद्दफ़। और ये क्वेश्चन वी वी आई है, इसको कितना बार पूछा जाता है। ठीक है, तो इसको अभी के अभी माइंड में फिट कर लेना है। और इवन इसी क्वेश्चन को क्या, जितना भी मैं क्वेश्चन करा रही हूँ उन सभी क्वेश्चन को आप लोगों को याद कर लेना है। ठीक है, जिसको मैं इंपॉर्टेंट बोल रही हूँ और जिसको नहीं भी बोल रही हूँ, दोनों तरह के क्वेश्चन को आप लोगों को क्या करना है, याद कर लेना है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आगे बढ़िए। क्वेश्चन नंबर एटीन है कि दक्कन के किस शायर के ज़रिए उर्दू गज़ल सोमाल तक, सोमाल में पहुंची? तो वो था वली दकनी। वली दकनी के ज़रिए जो है उर्दू शायरी जो है, उर्दू गज़ल सोमाल तक पहुंची थी। तो option number C is your right answer. Next question की तरफ बढ़िए, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन कि अहमद फ़राज़ की शायरी के कुल कितने मजमूए शाये हुए हैं, यानी कि अहमद फ़राज़ के शेर व शायरी का कितना किताब प्रकाशित हुआ है। ठीक है, तो वो है बारह। बारह ठो शेर व शायरी का किताब है जो कि अहमद फ़राज़ ने लिखा है और वो प्रकाशित किया जा चुका है। चलिए आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, एक मिनट, हाँ, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व नहीं, ट्वेंटी, बीस कि गज़ल के आखिरी शेर को क्या कहते हैं? तो गज़ल के आखिरी शेर को कहते हैं हम मक्ता, ठीक है। और आगे बढ़िए, देखिए अगला सवाल क्या है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन कि गज़ल के पहले शेर को क्या कहते हैं? तो गज़ल के पहले शेर को कहते हैं मतला। तो ये मक्ता और मतला में जो स्टूडेंट है वो कंफ्यूज हो जाते हैं। तो गज़ल के आखिरी शेर को मक्ता याद रखना है, मक्ता, और गज़ल के पहले शेर को मतला कहते हैं। ये आप लोगों को कभी नहीं भूलना है, अभी के अभी माइंड में फिट कर लीजिए क्योंकि ये एग्ज़ाम में बार बार पूछा जाता है। चलिए फटाफट आगे बढ़िए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है कि गज़ल अरबी के किस सिन्फ से माखूज़ है? तो गज़ल जो है अरबी के कसीदे की तस्बीब से माखूज़ है। Option number D right answer हो जाएगा। आगे देखिए question number twenty four sorry twenty three कि अहमद फ़िराज किस यूनिवर्सिटी के लेक्चरर हुए? तो वो थे पेशावर यूनिवर्सिटी, ठीक है। पेशावर यूनिवर्सिटी जो था वो अहमद फ़िराज उस यूनिवर्सिटी के लेक्चरर बहाल हुए, वहाँ पर उनकी जॉब लग गई। चलिए आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है कि हसन नईम की पैदाइश कब हुई? तो हसन नईम की पैदाइश हुई थी उन्नीस सौ चौबीस। Option number C is your right answer. Next question की तरफ मुतवज्जा होइए। देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है कि हसन नईम की पैदाइश पटना के किस ज़िले में हुई? तो हसन नईम की पैदाइश जो है वो पटना के Azimabad. Option number A right answer. Patna के अजीमाबाद में हसन नईम की पैदाइश यानी कि उनका जन्म हुआ है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स देखिए कि हसन नईम किस अदारा में डायरेक्टर के अहदे पर मामूर थे? ठीक है, तो वो था गालिब इंस्टीट्यूट। गालिब इंस्टीट्यूट के के इंस्टीट्यूट में डायरेक्टर के ओहदे पर, डायरेक्टर के पोस्ट पर हसन नईम जो है वो वहाँ पर जॉब करते थे। चलिए आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, हसन नईम किस शोबा में मुलाजमत करते थे? तो वो था वज़ारत ख़ारजा। ये हो गया आप लोगों का राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़िए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट कि हसन नईम का इंतकाल कब और कहाँ हुआ? तो हसन नईम का इंतकाल हुआ था उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी को मुंबई में। नेक्स्ट क्वेश्चन, मसफ़ी की पैदाइश कब हुई? तो मशफ़ी की पैदाइश हुई थी, मैं आप लोगों को बता दे रही हूँ, ऑप्शन नंबर ए में सत्रह सौ अड़तालीस ईस्वी में। ठीक है, अगला question, question number thirty, three zero thirty, तीस, अहमद फ़िराज किस अदारा के मैनेजिंग डायरेक्टर हुए? तो वो था नेशनल बुक फाउंडेशन पाकिस्तान के जो अहमद फ़िराज है वो मैनेजिंग डायरेक्टर रहे। तो ये हो गया आप लोगों का आंसर। तो ये था आप लोगों का सात चैप्टर का मोस्ट इंपॉर्टेंट Objective Question, जिसको आप लोग एक एक कर कर देख लिए और समझ भी गए। कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर तो बनता है, वीडियोस को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने पड़ोसियों के पास, अपने दोस्तों के पास। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो चलिए फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।